हेलो एवरीवन, मेरा प्रणाम आप सभी को। मैं हूं advocaterahulmishra और आज इस वीडियो के थ्रू हम लोग समझने की कोशिश करेंगे कि आप अपनी वाइफ और उसकी फैमिली वालों के अगेंस्ट काउंटर केस किन किन सेक्शंस में कर सकते हैं अगर उन्होंने आपके साथ जातियां करी हैं, उन्होंने आपके साथ कुछ गलत किया है तो। अभी तक मैंने इससे पहले काउंटर केसेस के बारे में बात करी है, लेकिन मैंने उसमें सेक्शन नहीं बताए थे। देखिए, section case to case different होते हैं, <clears throat> हर व्यक्ति की पिटीशन अलग होती है, सबके सेक्शंस अलग होते हैं। लेकिन आज मैं इस वीडियो में कुछ कॉमन सेक्शंस के बारे में आप लोगों को बताऊंगा जिनके तहत आप अपनी वाइफ के फैमिली मेंबर्स और वाइफ के ऊपर काउंटर केसेस कर सकते हैं। जैसे ही आपका कोई matrimonial डिस्प्यूट स्टार्ट होता है, आप वकील के पास जाते हैं और वकील साहब आपको कहते हैं कि आप सेक्शन 9 का नोटिस डाल दीजिए ताकि आपकी पत्नी अगर वापस नहीं आ रही तो वापस आने पर मजबूर हो जाए। अगर मान लीजिए आपकी वाइफ केसेस में अपीयर होने लगी तो आपका केस लगभग चलेगा 5 से 6 साल मिनिमम चलने वाला है, जो मैं आपको बता रहा हूँ। इतनी जल्दी सॉल्व आउट नहीं होता है। 5 से 6 साल आपका केस चलने वाला है। अगर 5 से छः, छः साल ही आपका केस चल गया, उसके बाद पैरेलली आप डाइवोर्स इस मुकदमे में नहीं दाखिल कर पाएंगे, इस मैटर में आप डाइवोर्स नहीं डाल पाएंगे क्योंकि आपका सेक्शन 9 का मैटर ऑलरेडी चल रहा होगा और इस तरीके से आप डाइवोर्स नहीं दाखिल कर पाएंगे। तो सेक्शन 9 जब आपका सॉल्व आउट होगा उसके बाद आप डाइवोर्स पिटीशन फाइल करेंगे, फिर उसमें 5-6 साल लग गए। फिर अगली पार्टी जो होगी क्या करेगी, उसमें अपील में चली जाएगी या रिवीजन में चली जाएगी, फिर उसमें 5 से छः, छः साल आपके लग गए। मतलब आपकी ज़िंदगी के महत्वपूर्ण 15-16 साल ऐसे ही मुकदमेबाजी में निकल गए, जब आपको कैरियर पे उठान पाना था, आपको आगे बढ़ना था, matrimonial लाइफ एंजॉय करने थे, बच्चे चाहिए थे, आपको वंश अपना आगे बढ़ाना था, या जो भी आपके गोल्स रहे हों जिनको आपको फुलफिल करना था, आप इन केसेस की वजह से फुलफिल नहीं कर पाएंगे। तो इस कंडीशन में कुछ ऐसा तोड़ आपको जानना होगा जिस तोड़ के तहत आप अपने जो matrimonial विवाद है, जो डाइवोर्स एक्सेट्रा का मैटर है, वो साल डेढ़ साल के अंदर निपटा सकें। उसका कुछ तिकड़म आपको भिड़ाना पड़ेगा। तिकड़म मतलब मेरा यहाँ पर इलीगल एक्टिविटी से नहीं है, कुछ टेक्निक्स है जिनमें आप अपना ब्रेन लगाकर काम करेंगे तो आप आगे बढ़ जाएंगे। आप किसी भी एडवोकेट के पास जाएंगे तो he will definitely से कि सेक्शन 9 एक्सेट्रा डाल दो, लेकिन जो एडवोकेट्स एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी और स्मार्ट हैं दे विल टेल यू कि आपको कैसे आगे काम करना है अलग अलग तरीकों से। I am not trying to criticise my advocate fraternity, every one of them are legend, they are learned counsels of the court. चलिए हम लोग अपना वीडियो स्टार्ट करते हैं। आप <clears throat> देखिए, सेक्शन 9 किसी भी समस्या का हल नहीं है, मैं आपको एकदम क्लियर बता चुका हूं। अब मान लीजिए कि सारी जो प्रॉब्लम का सोल्यूशन निकालना है, सारी प्रॉब्लम्स जो भी आपके साथ आफ्टर मैरिज हो रही हैं, matrimonial डिस्प्यूट्स की वजह से हो रही हैं, उन सब का हल सिर्फ सिंपल सा है कि आप काउंटर केसेस में जाइए। काउंटर केसेस में अगर आप अपीयर होंगे तभी आप आगे बढ़ पाएंगे। चलिए हम लोग स्टार्ट करते हैं काउंटर केसेस। लेकिन उससे पहले मैं रिक्वेस्ट कर रहा हूं कि अगर आप लोग इस चैनल पर नए हैं अभी तक, या अभी तक आप लोगों ने सब्सक्राइब नहीं किया है, तो प्लीज़ सब्सक्राइब करना ताकि आपको इन्फॉर्मेशन जो भी है सबसे पहले पहुंचे दूसरी चीज़ और कि मेरे पास आप लोग डायरेक्ट फ़ोन कर देते हैं बिना अपॉइंटमेंट के, इससे मुझे भी प्रॉब्लम होती है, मेरे स्टाफ को प्रॉब्लम होती है, इसलिए प्लीज़ आप अपनी अपॉइंटमेंट बुक कराइए। नंबर आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, अपॉइंटमेंट शेड्यूल कराइए, अपना स्लॉट बुक कराइए, उसके बाद ही आप फ़ोन कीजिए। हमारी टीम आपको तुरंत आ, आपको एक टाइम अपॉइंट कर देती है, इस टाइम पर आपको कॉल चला जाएगा। और देखिए मैंने हर बार खुद से कॉल बैक करी हुई है आप लोगों को, इसलिए प्लीज़ आप अपना अपॉइंटमेंट बिना बुक किए हुए मुझे फ़ोन ना करें। पहले व्हाट्सएप के थ्रू अपनी अपॉइंटमेंट बुक कराइए, उसके बाद मेरी आपकी बात होने वाली है, ठीक। और स्टार्ट करते हैं हम लोग क्या क्या काउंटर केसेस हम लोग <clears throat> आपकी वाइफ और सॉरी खांसी आ रही है और थोड़ा सा कफ भी है, क्या क्या काउंटर केसेस आप अपनी वाइफ और उसकी फैमिली के अगेंस्ट कर सकते हैं। तो देखिए जो सबसे पहला केस आप अपनी वाइफ और उसकी फैमिली के अगेंस्ट कर पाएंगे, आप जानते ही हैं कि अगर आपकी वाइफ है और उनके फैमिली वाले हैं, आपका matrimonial <clears throat> विवाद हुआ है, कुछ भी विवाद हुआ, एक्स वाई जेड कोई भी एक्टिविटी हुई, तो आपके साथ गाली गलौज तो डेफिनेटली हुई होगी या आपको धमकी दी गई होगी। तो गाली गलौज करना, धमकी देना, ये क्या है, बेसिकली एक अपराध है जो आईपीसी भारतीय दंड संहिता में दंडित बताया गया है। तो इसमें आप अपनी वाइफ और उसकी फैमिली के अगेंस्ट 504 और 506 की धारा में, आईपीसी की धारा में मुकदमा दर्ज करा सकते हैं। उसके बाद अगर <clears throat> आपकी वाइफ ने कहा कि ऐसा है इतने पैसे मुझे तुम दे दो, ठीक है, और नहीं तो मैं तुम्हें डाइवोर्स नहीं दूंगी, इतने पैसे दे दो उसके बाद निकल जाओ मेरी लाइफ से, उसने आपको ये बोल रखा है। तो बेसिकली वो अनफेयर मीन्स के थ्रू गलत तरीके से धमका कर आपसे पैसे निकालना चाहती हैं, ठीक है, प्रेशराइज करके। तो इस कंडीशन में एक्सटॉर्शन वो कर रही हैं आपके साथ, तो एक्सटॉर्शन में जब उद्दापन वो करने की कोशिश कर रही हैं तो आप क्या कर सकते हैं, आप लगाइए धारा 383 और 84 आईपीसी की। जब वो पैसे आपसे मांग रही हो, धमकी दे रही हो, धमकी देकर पैसे मांग रही हैं कि आप पैसा दीजिए तभी हम ये काम करेंगे, नहीं तो नहीं करेंगे। आप मतलब बेसिकली वो सारा कुछ मॉनेटरी वैल्यूएशन में सेटल करना चाह रही हैं, आपको धमकाते हुए करना चाह रही हैं, तो इस कंडीशन में आपको 383 और 84 के तहत मुकदमे दर्ज कराने होंगे। जब आप ये मुकदमे दर्ज करा देंगे तो वो ऑटोमेटिकली सरेंडर हो जाएंगी। उसके बाद अगर मान लीजिए आपकी वाइफ आपको एक और धमकी देती होंगी, वो कहती होंगी कि मैं आपको झूठे मुकदमों में फंसा दूंगी और आपकी पूरी लाइफ स्पॉइल कर दूंगी, ये सारी चीज़ें आपकी वाइफ और उनके फैमिली वाले कहते होंगे। वो कहते होंगे कि हम लड़की वाले हैं, हमारी सुनवाई ज़्यादा है, हम तुम्हारे ऊपर कोई भी मुकदमे लिखा सकते हैं। हम सब ने देखा हुआ है कि आप जब भी सेक्शन 9 डालेंगे या कोई एप्लीकेशन आप बतौर हस्बैंड डालने जाएंगे तो ना आपका पुलिस सपोर्ट करने वाली है, ना आपका कोर्ट सपोर्ट करने वाली है, क्योंकि महिलाओं को प्रोविज़न है, महिलाओं की हेल्प सब जगह होगी। आप बहुत रेयर इन द रेयरेस्ट आपका समर्थन होगा। मैं बिल्कुल नहीं कह रहा हूँ कि कोर्ट या पुलिस आपको उस तरह सपोर्ट नहीं करेगी, लेकिन मैं बता दूं आपको बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम आने वाली है। आपको जैसे मान लीजिए आप आपने अपने बिहाफ पे सेक्शन 9 का जो है पिटीशन दाखिल कर दिया या आपने डाइवोर्स पिटीशन दाखिल कर दी, तो इस कंडीशन में आपकी वाइफ जो है वो फ़ायदा उठा ले जाएंगी, सारा का सारा फ़ायदा उनको हो जाएगा। वो कोर्ट को कहेंगे इन्होंने खुद से कंटेस्टेड डाइवोर्स मांगा है तो मुझे पैसा इनसे चाहिए। तो इस कंडीशन में आपको क्या करना होगा ना, आप काउंटर केस के माध्यम से जीत पाओगे। तो जो मैं आपको बताता चल रहा हूँ सीक्वेंस वाइज वो आप फॉलो करिए। आपके केस में थोड़ा सा डिफरेंट हो सकती है या आपने बहुत सारे इनमें से केसेस कर रखे हो, क्योंकि मेरे कई क्लाइंट्स जो मुझसे बात करते हैं वो एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी हैं, उनके पास बहुत टैलेंट है। कल एक मिश्रा जी से मेरी बात हुई और मिश्रा जी के पास बहुत दिमाग है, उन्होंने बहुत कुछ कर रखा है, लेकिन उनके साथ गलत हुआ है। और मैं ईश्वर से कामना करूँगा कि भगवान उनको जल्दी से जल्दी सब कुछ रहमत बरकें, ईश्वर सब कुछ उनके लाइफ में सही कर दे। उनकी वाइफ ने उनके साथ बहुत गलत किया है, उनका नाम नहीं ले सकता, वो मेरे भाई जैसे हैं मेरे लिए। मेरी एक ही बात हुई उनसे और मेरा एक संबंध उनसे, आत्मिक संबंध उनसे जुड़ गया। खैर हम लोग आगे बढ़ते हैं। जब झूठे मुकदमे में फंसाने की धमकी दे रही है तो सेक्शन 389 के तहत आप मुकदमा दर्ज कराइए। अब मान लीजिए अगली कंडीशन आती है, अगर आपकी वाइफ या उसके फैमिली वाले आपके ऑफिस पर जाते हैं, आपके गली मोहल्ले में आते हैं, शोर मचाते हैं, आपको मारपीट करते हैं, आपकी बेइज्जती करते हैं, ऑफिस में जाते हैं, फिर आपके बॉस को पता चल जाता है, आपके कलीग्स को पता चल जाता है, आप सर उठा के जी नहीं सकते अपने ऑफिस प्रमाइसेस पे, काम करने का आपका मन नहीं हो रहा, ऑफिस जाने का मन नहीं हो रहा, इस कृत्य की वजह से आपकी इतनी ज़्यादा समाज में बेइज्जती हो गई है कि आप कहीं मुंह दिखाने लायक खुद को नहीं समझ रहे हैं। तो इस कंडीशन में आप क्या करेंगे, धारा 499 और 500 आईपीसी के तहत इसके ऊपर मुकदमा दर्ज कराएंगे, जिसको कहते हैं मानहानि का मुकदमा। आपके मान सम्मान, पद प्रतिष्ठा पर किसी भी तरीके से उसके फैमिली वाले और उसने आंच लाई है तो आप उसके अगेंस्ट ये मुकदमा दर्ज करा के अपने मान सम्मान प्रतिष्ठा को वापस पा सकते हैं, जब आप उसे जेल भेज देंगे या उस पर जुर्माना करा देंगे। जब आप ये सारे सेट, सारा फर्मा एकदम बैठाते चले जाएंगे, सारा स्ट्रेटा बैठाते चले जाएंगे, case to case wise case करते चले जाएंगे, जो आपके साथ गलत हुआ है, इलीगल कुछ भी नहीं करना है, अननेसेसरी के काउंटर केस नहीं करने हैं, कोर्ट में बहुत सारे ऑलरेडी केस पेंडिंग है और दूसरों को भी मौका देना है ना कि ताकि सबके केसेस डिस्पोज ऑफ हो जाए। लेकिन अगर आपके साथ गलत हुआ है तो ये आपका अधिकार है कि आप कोर्ट जाइए, केस करिए और किसी अच्छे लॉयर को पकड़िएगा। अच्छे लॉयर का मतलब यंग एनर्जेटिक लॉयर को पकड़िए। आप लोग पुराने लॉयर्स पर बहुत ज़्यादा ट्रस्ट करने लगते हैं, लेकिन बिलीव मी, अगर 25 साल का लड़का एक वकील बन के आपकी मदद कर रहा है तो प्लीज़ आप उसका भी सपोर्ट करिए, क्योंकि 25 साल 26 साल में अगर कोई लड़का आईएएस बनता है तो आप उसको पूरा जिला चलाने के लिए दे सकते हैं, तो क्या दो चार मुकदमे उसे नहीं दे सकते कि वो भी लड़े, अपनी कैपेबिलिटी को साबित करे? वो ज़्यादा, बिलीव मी, मैं बता रहा हूँ, अगर किसी लड़के को आप 25-26 साल के मुकदमा देंगे तो बिलीव मी वो ज़्यादा मेहनत से आपका काम करेगा, अदर देन जो ओल्ड एडवोकेट्स हैं। मैं ओल्ड एडवोकेट्स को, वो सीनियर है हमारे, उनका क्रिटिसिज्म नहीं कर रहा हूँ, लेकिन जिन बच्चों के पास नहीं है आप उनका सपोर्ट करें, वो आपका सपोर्ट डेफिनेटली करेंगे, जी जान लगा के आपको मुकदमे जी, जीत के देंगे। मैं खुद पर्सनली बता रहा हूँ, भारत के हर कोर्ट में जाता हूँ और कोई ऐसी जगह बची नहीं है जहाँ पर मैं मुकदमों के लिए गया ना हूँ। क्लाइंट्स ने मेरे मुझे बुलाया और मैं उनके बिहाफ पर उनकी पैरवी करने के लिए गया अलग-अलग न्यायालयों में, चाहे वो जोधपुर हो, चाहे जयपुर हो, चाहे आपका केरला में हो, चाहे Delhi Supreme Court हो या High Court हो, Allahabad High Court हो, लखनऊ High Court हो, कहीं पर भी मैं गया। तो इसलिए आप अच्छे लॉयर को आप करिए और उसकी सपोर्ट लीजिए, तब आप मुकदमे जीत पाएंगे। जो काउंटर केसेस बनाना और उसको दाखिल कराना, एडमिट कराना और बहुत चैलेंजिंग काम होता है, ये सबके बस की बात नहीं होती है। खैर हम लोग आगे आते हैं। मान सम्मान प्रतिष्ठा पर अगर आपकी वाइफ आँच ला रही हैं तो आप कर दीजिए चार सौ निन्यानवे पाँच सौ I P C में केस। उसके बाद अगर मान लीजिए पत्नी आपकी धमकी दे रही है, आपको आत्महत्या करने की धमकी दे रही है, तो आत्महत्या करने की धमकी देना या आत्महत्या करने की चेष्टा करना ये एक अपराध है, इसमें भी आप उसके ऊपर शिकायत कर सकते हैं। उसके बाद अगर आप मान लीजिए पत्नी ने मारपीट चलिए नहीं करी, उसके फैमिली वाले आए आपके साथ, उन्होंने मारपीट करी, आपका सर फोड़ दिया, हड्डियां तोड़ दी, तो आप क्या करेंगे? जब हल्की मारपीट करी है तो आप तीन सौ तेईस में मुकदमा दर्ज करा दीजिए, और हड्डी तोड़ दी है तो तीन सौ पच्चीस में, टाँके वाँके लग गए हैं तीन सौ छब्बीस में, तो तीन सौ तेईस, तीन सौ पच्चीस, तीन सौ छब्बीस I P C मारपीट आदि करने के लिए आप अपनी वाइफ और उसकी फैमिली वालों के अगेंस्ट मुकदमा दर्ज करा सकते हैं इसमें, ताकि वो भी सरेंडर हो जाएं। अब मान लीजिए अगर आप अपने घर पे नहीं हैं, ठीक है, उसकी वाइफ, आपकी वाइफ और उसके फैमिली वाले आपके घर आते हैं और आपका कीमती सामान लेकर चले जाते हैं आपके घर से, तो इस कंडीशन में आप क्या कर देंगे? आपको कहोगे क्या अरे यार लेके चले गए, लेके जाने दो, ऐसा नहीं करना है। आपको उसके गलत कृत्यों की सज़ा उसको देनी है। आप सेक्शन 379 में जाइए, 380 में जाइए, जो चोरी का मुकदमा उसके ऊपर दर्ज कराइए और उसके लिए भी उसको जेल भिजवाइए। और अगली चीज़ जो सबसे इंपॉर्टेंट होती है, अमूमन आपने देखा है कि अगर महिलाओं का स्त्री धन या जेवर रख लिया गया तो चार सौ छः में मुकदमा दर्ज कराती हैं। चार सौ छः चार सौ छः में मुकदमा दर्ज कराती हैं। लोग सोचते हैं कि यह सिर्फ महिलाओं के लिए, महिलाओं के लिए लिए नहीं है। जो सेक्शन चार सौ छः है वो basically criminal breach of trust का मैटर होता है। मतलब अगर आप किसी पर भरोसा करके कोई डॉक्यूमेंट, पेपर, प्रॉपर्टी आपने उसको दे दिया रखने के लिए, तो वो आदमी आपकी प्रॉपर्टी गायब कर दे, कब्जा कर ले, ऐसा कुछ कर दे, तब आप उस पर क्रिमिनल ब्रीच ऑफ ट्रस्ट का केस करते हैं। अमूमन वाइफ करती हैं चार सौ छः में केस, जब वो कहती है कि उनके जेवर रख लिए गए। और इस तरीके से हस्बैंड मान लीजिए उसने कोई उसको ऑर्नामेंट दे रखा है, कोई पैसा दे रखा है, या उसके घर से बिना उसकी परमिशन के, बिना उसकी किसी कंसेंट के उसने गुड फेथ में उनको दे रखा है, वो लेके अपने ससुराल मायके चली जाती हैं, ससुराल तो पति की हुई, उससे अपने मायके चली जाती हैं और वापस नहीं करती, तो इस कंडीशन में आप चार सौ छः का भी मुकदमा कर सकते हैं। तो दोस्तों देखिए, जाहिर सी बात है, मैं आपको बता दूं केसेस की बहुलता नहीं बढ़ानी कोर्ट में, लेकिन हाँ अगर आप इक्वल प्रेशर नहीं क्रिएट करेंगे तब आप तब तक आपका मैटर चलता रहेगा। न्यूटन का थर्ड लॉ याद रखिए, every action has equal and opposite reaction. अगर उन्होंने आपके खिलाफ मुकदमे लिखाए हैं और आप जान रहे हैं कि आप सही हैं, तो आप क्यों नहीं उनके गलत कृत्यों के खिलाफ मुकदमे लिखा सकते। तो ये जो भी मैंने धाराएँ बताई है, इन धाराओं में अप्रोच करिए, मुकदमे दर्ज कराइए। साथ ही साथ मैं आप लोगों से रिक्वेस्ट करूंगा कि अगर आप लोगों ने मुझे अभी तक सोशल मीडिया हैंडल्स पर फॉलो नहीं किया तो Facebook, Instagram पर मुझे फॉलो करिए और मुझसे बातें करिए।
और दूसरी चीज़, अगर आप मुझसे अपॉइंटमेंट बुक करके बात करना चाहते हैं तो पहले व्हाट्सएप पर मेरा जो डिस्क्रिप्शन में नंबर है उस पर मैसेज करिए, मेरी टीम से बात करिए, अपॉइंटमेंट बुक कराइए, उसके बाद ही मैं आपको टेलीफोन कर पाऊँगा या उठा पाऊँगा। I hope आप लोगों को क्लियर है ये चीज़। क्लियर है तो प्लीज़ लाइक शेयर सब्सक्राइब करना कतई मत भूलिएगा। ये मेरे लिए बहुत मोटिवेशन का काम करेगा ताकि मैं आगे भी बेहतरीन वीडियो आपके लिए लेके आऊँ। Thank you so much. जय हिंद।